हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं R K and welcome to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि dynamic mic और कंडेंसर माइक में डिफरेंस क्या है। आपको मान लीजिए आपके पास कोई भी माइक नहीं है, आपको कौन सा माइक खरीदना चाहिए, क्योंकि बहुत कंफ्यूजन होता है। कुछ लोग सोचते हैं कि ये dynamic mic में रिकॉर्डिंग नहीं होता है। अगर आप ऐसे सोच रहे हैं तो पहले उसको दिमाग से निकाल दीजिए। और कंडेंसर माइक, इसको मैं कैप निकाल देता हूँ, ये नहीं चाहिए। कंडेंसर माइक में आप सोच रहे हैं कि स्टेज में कंडेंसर माइक यूज करके हम गाना गा पाएंगे, तो वो भी आप दिमाग में हटा दीजिए। तो मैं आपको कंडेंसर माइक का सॉरी कंडेंसर माइक का dynamic mic का दोनों का डिफरेंस और ऑडियो टेस्ट आपको दोनों का और आपके लिए कौन सा सही रहेगा ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आज हम ज़्यादा कॉस्टली माइक यूज नहीं कर रहे हैं। हम जो देखिए कंडेंसर माइक जो है ये सेवन हंड्रेड एट हंड्रेड से शुरू होता है, लाखों तक भी उसका प्राइस है। और ये जो dynamic mic है ये फाइव हंड्रेड से शुरू होता है, दस हज़ार पंद्रह हज़ार तक भी है। हम बेसिक माइक आज यूज कर रहे हैं, का ऑडियो टेस्ट भी करके आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो पूरा देखिए और ये आपको बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला है। अगर हाँ आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। आपका एक सब्सक्राइब मुझे बहुत हेल्प करने वाला है। देखिए आज मैं बोया माइक यूज नहीं किया हूँ, जो भी ऑडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है डायरेक्ट ये दोनों माइक के साथ रिकॉर्डिंग हो रहा है, लैपटॉप में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं ज़्यादा टेक्निकली बात नहीं करूँगा क्योंकि हमको कोई हम इंजीनियरिंग नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि टेक्निकल हमको समझना है, इसका अंदर क्या है, क्या फ्रीक्वेंसी है, किसी मैकेनिज्म में बनाया गया है, इसका अंदर क्या है, ये कुछ भी नहीं बताने वाला हूँ। बहुत सारे यूट्यूबर में ऐसे बताते हैं, हमको सब जानने का ज़रूरत नहीं है। हमको सिर्फ ज़रूरत चाहिए कि हमको कौन सा माइक खरीदना है, कौन सा you purpose में हम, हमारा पर्पज क्या है, पहले तो ये समझना है हमारा पर्पज क्या है और कौन सा माइक हमारे लिए ठीक रहेगा। तो पहले मैं इसको थोड़ा साइड में रखता हूँ। ये जो कंडेंसर माइक है ये ऐसे मैकेनिज्म में बनाया गया है, सिंपल सा बता रहा हूँ क्योंकि इसका जो सेंसिटिव बहुत ज़्यादा है। ये मेन पर्पज कंडेंसर माइक का हमारा गाना रिकॉर्डिंग करने के लिए, वोकल रिकॉर्डिंग करने के लिए मेन उसका पर्पज यही है, क्योंकि इसमें सेंसिटिव बहुत रहता है और हमारा हर बूंद, वर्ड का जो हर सांस, हर बूंद जो भी सब कुछ खींचता है। अगर हाँ इसको हमको यूज करना है तो एक कवर्ड प्लेस में, रूम का अंदर नहीं तो स्टूडियो का अंदर, रूम का अंदर इसको यूज करना है, क्योंकि ये आजू बाजू का जो भी नॉइज है ना पूरा कैप्चर करता है, इतना सेंसिटिव है। आप कभी भी नहीं देखे होंगे कोई स्टेज में कंडेंसर माइक लेके गाना गा रहा है, क्योंकि स्टेज का अंदर जो नॉइज होता है ना, ये कपड़, ये रूम से बाहर गया तो ये काम नहीं करेगा बिल्कुल, लेकिन वेरी सेंसिटिव है। और हमारा वॉइस का जो क्वालिटी है ना, पूरा हंड्रेड परसेंट हमारा मुंह से जो निकलता है पूरा हंड्रेड परसेंट ये खींचता है। देखिए मैं अभी जो रिकॉर्ड करके दिखा रहा हूँ यही कंडेंसर माइक में ही लाइव रिकॉर्ड हो रहा है। फिर मैं डायनामिक का बात जब करूंगा dynamic mic में आपको रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा, dynamic mic से रिकॉर्ड करूंगा ताकि आपको फर्क लाइव ही पता चल जाएगा। मैं कुछ भी एडिटिंग नहीं कर रहा हूँ, कैमरा ऑन है, पूरा लाइव ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और इसको देखिए मैं dynamic mic को ऑफ कर देता हूँ ताकि इसका सेंसिटिव थोड़ा देखेंगे। देखिए कंडेंसर माइक में क्या होता है, पहले है हर बूंद, हर बूंद का आवाज, हर सांस का आवाज ये खींचता है। और ये कंडेंसर माइक सिर्फ हमारा रिकॉर्डिंग के लिए काम करता है। रूम का अंदर जहाँ पे पब्लिक प्लेस में जहाँ पे नॉइज रहता है, नॉइज प्लेस में ये काम नहीं करेगा। तो इसका रेट का हिसाब से ये हमारा dynamic mic से थोड़ा कॉस्टली रहता है, क्योंकि इसका अंदर ऐसे मैकेनिज्म यूज किया गया है। तो हमारा जो तो मेन पर्पज हो गया ये हमारा गाना रिकॉर्डिंग करने के लिए, हमारा इंडोर में जो हम करते हैं इसमें ही हमको चलेगा। अगर आजू बाजू में थोड़ा सा नॉइज होगा ये पकड़ता है। नंबर वन, ये बहुत सेंसिटिव होता है। नंबर टू, कंडेंसर माइक में हर बूंद बूंद का आवाज़, हर सांस का जो भी सांस निकलता है, हर सांस ये पकड़ता है। नंबर थ्री, हम इसको सिर्फ रूम का अंदर ही यूज करना जहाँ पे नॉइज नहीं रहेगा, क्योंकि नॉइज अगर फैन भी चलेगा ना ये आवाज़ इतना पकड़ेगा, कंडेंसर dynamic mic कम आवाज़ खींचेगा फैन का, लेकिन ये ज़्यादा पकड़ेगा। नंबर फोर, इसका मेन पर्पज है हमको वोकल रिकॉर्डिंग के लिए, हमारा सिंगिंग के लिए ये यूजफुल होता है। Number five, cost wise dynamic mic से ये हमेशा रेट प्राइस ज़्यादा होता है। लास्ट में मैं कंक्लूजन में बताऊंगा आपके लिए क्या सही रहेगा। तो अभी आएंगे dynamic mic का तरफ। अभी जो वॉइस आ रहा है, ये जो वॉइस आपको सुनाई दे रहा है, ये dynamic mic से आपको सुनाई दे रहा है।
Dynamic mic mainly क्या होता है, रफ एंड टफ होता है और सेंसिटिव वॉइस, ये ज़्यादा सेंसिटिव नहीं रहता है। हर जगह पे ये यूज हो सकता है। चाहे आप घर में प्रैक्टिस कर रहे हैं इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप स्टेज में गाना गा रहे हैं इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप सॉन्ग रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इसको यूज़ कर सकते हैं। और कॉस्ट वाइज भी कंडेंसर माइक से dynamic mic बहुत सस्ता रहता है। ये मैं बोलूँगा तो हर सिंगर का बेस्ट फ्रेंड होता है, ये हर सिंगर का बेस्ट फ्रेंड होता है। और जो नॉइज कैप्चर करता है कंपेयर टू condenser mic, ये थोड़ा नॉइज कम कैप्चर करता है। लेकिन जब हम गाना गाते हैं एकदम नज़दीक से लेके हमको गाना पड़ेगा, क्योंकि जो भी बात करेंगे या गाना गाएंगे नज़दीक से लेके करेंगे तो ये जो न, हमारा वोकल को अच्छा तरफ से कैप्चर करेगा। नंबर वन, कॉस्ट वाइज ये कम होता है। नंबर टू, नॉइज थोड़ा कम खींचता है। नंबर थ्री, जो साउंड है ना हमारा, जो वोकल, अगर हम जो बात कर रहे हैं, अगर कंडेंसर माइक हमारा वोकल को, हमारा वॉइस को hundred percent condenser mic capture करेगा, लेकिन dynamic mic उसी परसेंटेज में हम लिए तो ये हमारा जो वोकल को हंड्रेड परसेंट कैप्चर नहीं करता है, ये हमारा वोकल को एट्टी परसेंट तक कैप्चर करता है। नंबर फाइव क्या होता है, ये रफ एंड टफ होता है, कहीं पे भी हम यूज कर सकते हैं। चाहे आप कवर गाना घर में प्रैक्टिस कर रहे हैं गाना, इसमें रिकॉर्ड इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। स्टेज में गाना गा रहे हैं, इसमें हम हर सिंगर के पास तो आप देखे होंगे, वायरलेस हो अथवा विथ वायर हो, लेकिन वायरलेस माइक ये भी dynamic mic होता है, वो कंडेंसर माइक नहीं होता है। और रफ एंड टफ है, कहीं पे भी आप पब्लिक प्लेस में कहीं से भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये मैं बोलूँगा तो सिंगर का बंधु है, ये सिंगर का, हर सिंगर का बेस्ट फ्रेंड होता है। लेकिन जब हम हम जब गाना रिकॉर्डिंग करते हैं, ये कंडेंसर माइक का तुलना में अगर कंडेंसर माइक ओनली रिकॉर्डिंग का मैं बात कर रहा हूं, देखिए बाकी सब इसका सब कुछ कंपेयर टू कंडेंसर माइक ये better than the condenser mic, जो dynamic mic होता है। लेकिन जब रिकॉर्डिंग का बात होता है, देखिए रिकॉर्डिंग का बात होता है ना, हमारा जो वोकल अथवा हमारा जो गाना हम जो गा रहे हैं, ये हंड्रेड परसेंट जाके लेफ्ट रिकॉर्ड होना चाहिए, ताकि हमारा आवाज़ का पहचान, आवाज़ का डेप्थ, आवाज़ का जो फील वो रिकॉर्ड होता है। तो इसीलिए स्टूडियो जो कंडेंसर माइक स्टूडियो में यूज होता है, सिर्फ स्टूडियो में यूज होता है। लेकिन dynamic mic Apart from that vocal recording अथवा वॉइस रिकॉर्डिंग हर जगह पे काम करा है। ये नहीं कि इसमें, हाँ ये बात ध्यान दीजिए, ये नहीं कि इसमें आप रिकॉर्डिंग नहीं कर पाएंगे, कर पाएंगे, लेकिन result wise compare to only मैं रिकॉर्डिंग का बात कर रहा हूँ, क्योंकि बाकी तो हर जगह में ये काम करता है। रिकॉर्डिंग का बात कर रहा हूँ। अगर condenser mic hundred percent result दे रहा है, ये नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट result देगा, लेकिन बाकी हर जगह पे ये नंबर वन है। मैं इसको बोलूँगा मेरा भाषा में, ये एक मेल पर्सन है और ये एक फीमेल पर्सन है। आप देखिए, male person rough and tough होते हैं, सुबह बाहर जाते हैं, काम करते हैं, सब कुछ लेते हैं, हर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। ये मेल है। अगर पुरुष होता तो ये महिला है। ये सॉफ्ट होते हैं। ये कंडेंसर माइक सेम ऐसे है। तो मेरा हिसाब से dynamic mic एक मेल है, कंडेंसर माइक एक फीमेल है। अभी थोड़ा वोकल टेस्ट ऐसे करके दिखाता हूँ ताकि आपको डिफरेंस भी पता चल जाएगा। देखिए, hello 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 hello, check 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 check. ये कंडेंसर माइक से रिकॉर्ड हो रहा था। अभी सेम मैं dynamic mic में सेम टेक्निक यूज करूंगा ताकि फर्क देखिए, लाइव में रिकॉर्ड कर रहा हूँ ऑडियो टेस्ट, तो आपका फर्क भी आपको पता हो जाना चाहिए। अभी इसको हटा देता हूँ। Check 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 check, hello check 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 check, hello check, mic testing, hello check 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 check. अभी आते हैं आपके लिए कौन सा माइक ठीक रहेगा, कौन सा माइक ठीक रहेगा। अगर मल्टीपल पर्पज में आप यूज करना चाहते हैं तो मैं बोलूँगा आप dynamic mic खरीद सकते हैं, क्योंकि dynamic mic में आप गाना रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, डेली प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, बाहर कहीं पे जा रहा है छोटा मोटा प्रोग्राम के लिए इसको साथ में लेके भी जा सकते हैं। लेकिन कंडेंसर माइक ऐसा नहीं होगा, सिर्फ घर के कोने में ही रहेगा, इधर स्टूडियो के कोने में, नहीं तो घर के कोने में, घर का अंदर ही प्रैक्टिस होगा, बाहर जाने का इसका औकात नहीं है। लेकिन ये हर जगह पे, ये घर में ही रहेगा, ये शहर है, घर में भी रहेगा, बाहर पे जाएगा, कहीं पे उठा के लेके जाओ भाई, काम करने के लिए रेडी है। और थोड़ा इको इफेक्ट देके दोनों माइक का ऑडियो टेस्ट कर देता हूँ ताकि वो भी आपको पता चल जाए इको इफेक्ट में आवाज़ कैसे लग रहा है। अभी मैं कंडेंसर माइक का इको ऑन किया हूँ, मैं तो हेडफोन नहीं लगाया हूँ, लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, आपको ये आवाज़ जरूर आ रहा होगा, सुनाई देगा। मैं देख आवाज़ वही आवाज़ आपको तो ऐड करूँगा वीडियो में। तो ये कंडेंसर माइक का इको ऑन किया हूँ। Hello mic testing one two three, hello hello check mic testing. अभी dynamic mic का इको ऑन करता हूँ। देखिए dynamic mic का इको ऑन करता हूँ। अभी dynamic mic का इको ऑन कर दिया और आपका आवाज़ पता चल रहा होगा। ये आवाज़ देखिए, हेलो माइक टेस्टिंग, ये भी आवाज़ जो आ रहा है इको के साथ dynamic mic में आ रहा है। तो दोनों का इको अभी ऑफ कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, दो माइक अगर आप खरीदना चाह रहे हैं तो dynamic mic खरीदिए, नहीं तो आप एक आपके पास कंडेंसर माइक ऑलरेडी है और एक माइक खरीदना चाह रहे हैं और एक dynamic mic ले लीजिए, नहीं तो सिंगल माइक खरीदना चाहते हैं तो dynamic mic लीजिए, ये मल्टीपर्पज में आप यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन दिया होगा। अगर आपका कुछ डाउट है तो डाउट क्लियर कर दिया होगा। तो मिलेंगे और एक बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।